दोस्तो हारिस रूफ और नीदर लेंड के बीच देखने को मिला बड़ा ड्रामा जी हाँ दोस्तो आपको बता दूँ अज पाकिस्तान और नीदर लेंड के बीच वर्ल्ड कप का दूसरा मुकाबला खेला गया था इस मुकाबले में 286 रन चेस करने उतरी नीदर लेंड माद और 205 रन पर ही ओल आउट हो गई आपको बता दू हारिस रूफ नीदर लेंड के बैट्समेन वैन मी करन को बाउंसर बॉल डालते हैं जिसके बाद हारिस रूफ और वैन मीर करन के बीच में बड़ा ड्रामा देखने को मिलता है इसके बाद बाबर आजम हारिस रूफ से ऐसा करने के लिए मना करते हैं तो दोस्तों का टीम इंडिया वर्ल कप 2030 की चेंपियन बन पाएगी कमेंट कर हमें जरू बताएं